Hello viewers, welcome back to my channel Dilli Ke Lazeez Khane. दोस्तों, Dilli Ke Lazeez Khane में आज हम आपके साथ Papdi chaat की recipe शेयर करेंगे, जो पुरानी दिल्ली में बहुत ज़्यादा फेमस है, बहुत ज़्यादा पसंद की जाने वाली ये recipe है Papdi chaat की। तो हमने सोचा ये recipe आपके साथ शेयर की जाए, जिसे आप अपनी फैमिली के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी सेफ़ हाइजीनिक papdi chaat बना सकते हैं। तो चलें इसे बनाना शुरू करते हैं। ये आप देख सकते हैं, ये आधा कप मैदा है। जितना मैदा लेना है उसका एक चौथाई हिस्सा सूजी का लेना है। ये वन फोर्थ हमने सूजी डाली है आधे कप की। अब हम इसके अंदर नमक डालेंगे, दो से तीन चुटकी नमक डाली है। दो से तीन चुटकी ही अजवाइन डालेंगे। ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं। एक बड़ा चम्मच घी डालेंगे। अब हम इसके सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिला लेंगे। ये इस तरह पहले हाथों से मिलाना है। पानी डालने से पहले, इसका डो बनाने से पहले इसके सारे इंग्रेडिएंट्स को हाथों में लेकर इस तरह मसल कर मिलाना है इसके सारे इंग्रेडिएंट्स को। ये आप देख सकते हैं कि हम ये किस तरह कर रहे हैं इसको हाथों में लेके। अब हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना, पतला डो नहीं बनाना इसका। इसका डो थोड़ा टाइट होता है पापड़ी का, तो हमें थोड़ा टाइट ही डो बनाना है। ये आप देख सकते हैं कि पानी बिल्कुल थोड़ा सा डाला है, एकदम बहुत सारा पानी नहीं डालना। ये इस तरह हाथ से मसल कर इसका अच्छे से हम डो बना लेंगे, जिससे हमारी पापड़ी बहुत ज़्यादा अच्छी बने। अब हम इसको 10 से 15 मिनट का रेस्ट कराएंगे। अब हम नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ चलते हैं। ये आप देख सकते हैं, ये हमने कढ़ाई में तेल गरम करने रख दिया है और ये हमारे 10 से 15 मिनट हो गए हैं। हमारा ये पापड़ी बनने के लिए जो हमने डो रखा था वो अच्छे से सेट हो गया है और इसको हाथों से इस तरह एक बार और मसल लेंगे और इसको सेट कर लेंगे अच्छे से। और इसका एक बड़ा पेड़ा बनाएंगे पूरे डो का और इसको तीन भागों में बांट लेंगे। ये आप देख सकते हैं कि ये हमने तीन भाग में बांट लिया है इसको और इसके पेड़े बनाएंगे। इस तरह आप पेड़े बनाइए गोल गोल और आप देखेंगे कि ये हम पापड़ी कितनी आसानी से इसके अंदर से एक साइज़ के निकालेंगे। इसके ऊपर थोड़ा मैदा डालकर इसको स्प्रेड करेंगे, जिससे ये चिपके नहीं बेलने में और ये अच्छे से बेल बेल जाए। ये आप देख सकते हैं, इसको इस तरह राउंड में बेलते रहेंगे और बिल्कुल पतला बेलेंगे, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बेलना।
बहुत आसानी से ये पापड़ियाँ बनकर तैयार होंगी, आप देखेंगे बहुत ज़्यादा क्रिस्पी ख़स्ता ये पापड़ियाँ बनाएंगे हम। बहुत Easy recipe है Papdi Chaat की, हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं Easy recipe. तो इस तरह आप गोल राउंड में घुमाकर बिल्कुल अच्छे से बड़ा इसको बेल लीजिए, इसको बड़ा कर लीजिए इसको। ये आप देख सकते हैं ये हम फॉक से इसके ऊपर प्रिक कर रहे हैं, जिस तरह पिज़्ज़ा की बेस पर प्रिक करते हैं, इसको होल करते हैं, इस तरह करना है इसको ताकि ये फूले नहीं, क्योंकि पापड़ी फूली हुई नहीं होती, वो गोलगप्पा बन जाएगी अगर फूलेगी तो। और अगर आपके पास कोई कैप हो तो इस तरह आप राउंड में घुमाइए इसको। कुछ भी आपके पास सर्कल की शेप में हो तो आप इसकी मदद से इस पर इस तरह टाइट निशान लगा सकते हैं, जिससे ये एक साइज़ की पापड़ी बनकर निकलेंगी बिल्कुल। ये देखें, इस तरह से आप इसे आराम से निकाल सकते हैं और ये जो हमारी पापड़ी बनेंगी बिल्कुल एक साइज़ की बनेंगी। बहुत आसान तरीका है इसको बनाने का। ये हम इस तरह इसको बना कर रख लेंगे। ये दूसरा भी हम दिखा रहे हैं आपको कि इस तरह बनाकर रखनी है सारी, फिर एक साथ हम इसको कढ़ाई में डाल देंगे। ये आप देख सकते हैं कि इतना पतला रखना है और ये हम दोबारा से इसके ऊपर प्रिक कर देंगे फॉक से और इस तरह ये सारा प्रोसेस करेंगे इसके साथ। और इसका जो ये वेस्ट होता है वो अलग कर लेंगे, ये बाद में भी काम आता है, इसको दोबारा यूज़ कर लेते हैं। ये आप देख सकते हैं कि ये हमने सारी सर्कल इस तरह बना लिए हैं इसके मैदे के, जिससे हम पापड़ी बनाएंगे। ये हम कढ़ाई में डाल देंगे, इसको लो फ्लेम में डालेंगे, बिल्कुल हाई या मीडियम फ्लेम पर नहीं रखना ताकि अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। लो फ्लेम पर रखना है हमें इसे और इस सबको डाल देंगे इसके अंदर। ये आप देख सकते हैं ये काफ़ी सारी आ गई हैं हमारी कढ़ाई में। और इसे थोड़ी देर बाद पलट कर देखेंगे कि ये एक साइड से अच्छे से गोल्डन ब्राउन हुई है या नहीं। और ये आप देख सकते हैं ये हमारी गोल्डन ब्राउन हो गई हैं दोनों साइड से। अब हम इसको निकाल लेंगे और इसको थोड़ा ठंडा करने रखेंगे। अब हम इसके नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ चलते हैं। ये हमने दही लिया है 250 ग्राम, इसके अंदर 2 से 3 चुटकी सफ़ेद नमक, 2 से 3 चुटकी ही काला नमक मिलाया है और इसको अच्छे से इस तरह मिलाएंगे, दही को अच्छे से फेंटेंगे।
ये आप देख सकते हैं कि दही की कंसिस्टेंसी बिल्कुल ठीक है Papdi Chaat के लिए। और ये Papdi Chaat का सामान है जिसे हम Papdi Chaat बनाएंगे। पापड़ी अच्छे से ठंडी हो गई है। ये आप मसाला देख सकते हैं, चाट मसाला है, ये Dahi bare का मसाला है हमारा होममेड। इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा आपको। ये सफ़ेद नमक है, काला नमक है, अदरक बारीक काटी है हमने, ये Imli Ki Chutney है जो हमने बनाई थी, इसका भी डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा आपको। ये सेव है, हरी चटनी है, अनार है, आलू है और ये दही है। अब हम Papdi Chaat बनाते हैं। ये हम पहले पापड़ी रख लेंगे इसको इस तरह और कुछ पापड़ी को हम तोड़ देंगे। अब हम इसके अंदर आलू डालेंगे। ये आप देखेंगे कि बहुत ज़्यादा अच्छी Papdi Chaat बनकर तैयार होगी। दो से तीन चुटकी सफ़ेद नमक डालेंगे, दो से तीन चुटकी ही काला नमक डालेंगे। अब हम इसके अंदर ये हमारा होममेड दही बड़ों का मसाला डालेंगे। अब हम इसके अंदर चाट मसाला डालेंगे और ये हम दही भी डाल रहे हैं। ये आप दही देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा फेंटा है हमने दही। दही बड़ों के लिए इस तरह के दही चाहिए होता है। अब हम इसके अंदर एक बार और मसाला डाल देंगे जिससे ये और अच्छी तीखी चटपटी Papdi Chaat बनकर तैयार हो। और ये हम Imli Ki Chutney डाल रहे हैं जो हमने इमली की सोट बनाई थी इंस्टेंट। बहुत ज़्यादा टेस्टी ये चटनी बनी है, इसे भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये हरी चटनी डाली है, ये सेव भी डाल दिए हैं इसके अंदर। अब हम इसके अंदर अनार डाल देंगे और इस पर थोड़ी गार्निश करेंगे अदरक से। और ये मसाला एक बार और डाला है थोड़ा सा। ये आप देख सकते हैं आपके सामने Papdi Chaat बनकर तैयार है। बहुत ज़्यादा मज़ेदार ये Papdi Chaat बनी है। आप हमारी इस recipe के साथ जाकर मार्केट से भी ज़्यादा अच्छी सेफ़ हाइजीनिक Papdi Chaat घर पर तैयार कर सकते हैं। इंशाल्लाह आपको ये recipe ज़रूर पसंद आएगी। और अगर ये recipe आपको पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई recipe के साथ। Thank you for watching.